मेरे को मसल बिल्ड करनी है और मैं वेजिटेरियन हूँ। लोग मुझे बोलते हैं मेरी मसल बिल्ड नहीं हो सकती क्योंकि मैं वेजिटेरियन हूँ। तो क्या मेरी मसल बिल्ड हो सकती है?
सबसे पहले तो उन लोगों को तुम्हें पकड़ के पीटना पड़ेगा जो लोग बोलते हैं वेजिटेरियन लोगों की मसल बिल्ड नहीं होती, क्योंकि आज मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ आपको पूरे दिन में क्या खाना है। बस वो तुम्हारा इतना ही रोल था इस वीडियो में। आज की वीडियो होने वाली है full day of eating for muscle building vegetarian लोगों के लिए। अब नॉन वेजिटेरियन लोगों की डाइट में बहुत सारे फूड आइटम है, जैसे अंडा, चिकन, जिसमें इतना सारा प्रोटीन होता है कि वो जब भी अपना प्रोटीन पूरा कर सकते हैं। मेरे पास डेढ़ हज़ार के आसपास ऑनलाइन क्लाइंट्स है, जिसमें से 700-800 तो वेजिटेरियन है और उन्होंने बहुत अच्छा ट्रांसफॉर्म किया है क्योंकि उनको मैंने पूरी डाइट बताई है और वो मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ। ठीक है भाइयों, तो इसी बात पे वीडियो को लाइक कर दो और जिसने अभी तक अपने भाई का चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, लाल कलर का आपको बटन दिख रहा होगा, सांड बन जाओ, तोड़ दो, पाँच मिलियन करा दो भाइयों जल्दी से। सब्सक्राइब बटन के साथ में घंटा भी दिख रहा होगा, उसे भी दबा देना ताकि जब भी आपका भाई वीडियो अपलोड करे सबसे पहले आपको पता चले कि भाई की वीडियो आ गई है। वेजिटेरियन लोगों की सबसे बड़ी दिक्कत क्या होती है? प्रोटीन कहां से ले? प्रोटीन की कमी पूरी करने के लिए वेजिटेरियन लोगों के लिए सबसे बढ़िया सोर्स है वो है एक प्रोटीन सप्लीमेंट का डब्बा। मैं ये नहीं बोलता आपको लेना ही लेना चाहिए, बट अगर आप प्रोटीन सप्लीमेंट ले सकते हो तो आपको ज़रूर ऐड करना चाहिए। और एक चीज़ का ध्यान रखना, आपकी डाइट में पनीर होना ही होना चाहिए, क्योंकि पनीर से बढ़िया सोर्स वेजिटेरियन लोगों के लिए कोई भी नहीं है प्रोटीन की कमी पूरी करने के लिए। पनीर में बहुत सारा प्रोटीन होता है और लोग बोलेंगे पनीर में तो फैट भी होता है, बट वो fat healthy quality of fat होता है। आपकी कैलोरीज पूरी करने में at the end muscle build में क्या होता है, कैलोरीज को बढ़ाना, तो वो पनीर से पूरी होगी और बेस्ट सोर्स होने वाला है पनीर। तो लेके आओ जाके, अभी पहले वीडियो देख लो लास्ट तक। तो पहली मील में चाहिए होंगे आपको बहुत सारे ओट्स। इसको आप पानी में भी उबाल सकते हो, दूध में भी उबाल सकते हो। साथ ही साथ आपको एक स्कूप प्रोटीन चाहिए। अब पूरे दिन में आपको प्रोटीन कितना चाहिए होगा, फॉर एग्जांपल आपका वेट सत्तर किलो है तो उसको डेढ़ से मल्टीप्लाई कर देना, अस्सी किलो है उसको डेढ़ से मल्टीप्लाई कर देना, और मेरे जितना है सतासी किलो तो उसको भी डेढ़ से मल्टीप्लाई कर देना। ये बेस्ट है आपका प्रोटीन कितनी क्वांटिटी में पूरे दिन में आपको चाहिए। और आप पूरे दिन पनीर खाओगे तो थक जाओगे छः छः बार पनीर खा के। दैट्स वाई मैंने बोला एक प्रोटीन आपको ज़रूरी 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 है। तो पहली मील हमारी बन के रेडी हो चुकी है। इसको बनने में सिर्फ और सिर्फ पाँच से छः मिनट लगे। ओट्स में मैं डाल रहा हूं एक स्कूप प्रोटीन। आप अगर दूध में बनाना चाहो ओट्स दूध में बना सकते हो, अगर आप पानी में बनाना चाहो तो पानी में बना सकते हो, पर एक स्कूप प्रोटीन जरूरी है डालना, क्योंकि इस मील में मेरे को मिल जाएगा अच्छा खासा प्रोटीन, कितना, पच्चीस से तीस ग्राम। और कमेंट सेक्शन में हैप्पी एनिवर्सरी भर दो, क्योंकि आज हमारी एनिवर्सरी है, एक साल हो गया शादी को। वैसे कल रात का लगा हुआ था, कुछ वर्ड तो निकल गया, बट देख लो।
आप लोगों को ये तो समझ ही आ गया होगा कि as a vegetarian protein supplement लेना कितना ज़रूरी है, पर कौन सा प्रोटीन लें? मार्केट में बहुत सारे प्रोटीन अवेलेबल है, तो यहाँ पर दो ही ऑप्शन बचते हैं बढ़िया प्रोटीन के, आइसोलेट प्रोटीन और वे प्रोटीन। आइसोलेट की उनको ज़रूरत है जो एक ग्राम भी कार्ब्स नहीं खा सकते, क्योंकि आइसोलेट में जीरो कार्ब्स होते हैं, तो आप डायरेक्ट किसी अच्छे वे प्रोटीन पर जाओ। अब देखो वे प्रोटीन क्यों लेना ज़रूरी है, एक तो वो टेस्ट बढ़िया करेगा, आइसोलेट का टेस्ट कुछ खास नहीं होता है क्योंकि उसमें कार्ब्स होते ही नहीं, वही तो आपको टेस्ट देंगे। दैट्स वाई आप ये वाला प्रोटीन ले सकते हो जिसको मैं पिछले दो हफ्ते से यूज़ कर रहा हूँ, डॉक्टर चॉइस का थ्री वे फ्यूजन, जो कि तीन वे को मिला के बनाया गया है, आइसोलेट प्रोटीन, हाइड्रोलाइज प्रोटीन और कंसंट्रेट प्रोटीन, तीनों वे का मिक्सचर इसमें आपको मिलेगा। एक स्कूप में है 25 ग्राम प्रोटीन, 5.5 ग्राम B C double A, 4 gram glutamine, 11 gram E double A, 0 gram added sugar. और जब भी आप इसे खरीदोगे इसके साथ आपको एक सैंडो मिलेगी, बहुत बढ़िया, अभी मेरी मैली हो चुकी है, धोने को रख रखी है, और साथ ही साथ आपको ये शेकर मिलेगा। तो ये है चोको ब्राउनी फज फ्लेवर, इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, और भी बहुत सारे फ्लेवर है, जाके चेक कर लेना। डॉक्टर चॉइस का three whey fusion protein budget के अंदर आता है, क्योंकि आइसोलेट आपको थोड़ा सा महंगा पड़ेगा और ये आपको थोड़ा सा बजट के अंदर मिल जाएगा, और बहुत बढ़िया टेस्टी प्रोटीन है डॉक्टर चॉइस का थ्री वे फ्यूजन। अब बारी है मील नंबर टू की, जो कि स्नैक टाइम होता है लंच और ब्रेकफास्ट के बीच में। वो होने वाला है आप लोगों का ड्राई फ्रूट। वेजिटेरियन लोगों के लिए सबसे बेस्ट सोर्स है, high quality of protein, best fat के सोर्स जो आपका टेस्टोस्टेरोन भी इंक्रीज करते हैं, और टेस्टोस्टेरोन ही सबसे बड़ा रीजन होता है मसल बिल्डिंग का। तो ड्राई फ्रूट जरूर ऐड करें। जैसे ये है काजू, मुट्ठी भर के आपने काजू डाल लिए, ठीक है। और लोगों को ये कंफ्यूजन हो रही होगी, उन्हें गर्मी वगैरह निकल जाएगी, ठीक है, फुंसियाँ वगैरह मुंह पे हो जाएगी, एक्ने हो जाएंगे, तो ऐसा कुछ नहीं है। अगर आप पूरे दिन में तीन से चार लीटर पानी पी रहे हो तो ये चीज़ आपको कभी नहीं होगी। अगर आप ज़्यादा कार्बोहाइड्रेट पे फोकस करोगे आपको हर एक घंटे में भूख लगेगी, बट अगर आप एक प्रोटीन और फैट मिक्स मील खाओगे, जैसे पनीर हो गया, ठीक है, ड्राई फ्रूट हो गए, तो ये मील आपको लंबे टाइम तक एनर्जी देगी। तो इस मील को ज़रूर ऐड करें एज अ स्नैक। खाने में काजू बढ़िया लगते हैं, क्यों? तो ये है मील नंबर थ्री, मतलब लंच की मील, और इसमें मैं ले रहा हूँ 200 से 225 ग्राम ये पनीर है। और अगर आप वेजिटेरियन हो, अगर आपकी डाइट में प्रोटीन नहीं है, छोड़ दो डाइट वाइट है ना, कोई फ़ायदा नहीं है, क्योंकि पनीर ही तो एक ऐसा सोर्स है जो आपको प्रोटीन प्रोवाइड करेगा, हाई क्वालिटी प्रोटीन। जैसे हाई क्वालिटी प्रोटीन में हम अंडे को लेते हैं, चिकन को लेते हैं, जो नॉन वेजिटेरियन सोर्सेज है। वेजिटेरियन में सबसे नंबर वन पे आता है पनीर। तो 200 ग्राम से 225 ग्राम ये है, 40 ग्राम के आसपास प्रोटीन मिल जाएगा। साथ ही साथ यहाँ पर तीन रोटी है। इट डिपेंड्स, अगर मूड है मेरा तो मैं चावल खा लेता हूँ दिन में, आप भी खा सकते हो अगर वेजिटेरियन हो आप। आपके पास दो चॉइसेस है लंच में, या तो राइस या रोटी। हमेशा आपको ये लंच वाली मील सेम रखनी है।
कार्ब्स में राइस या रोटी और पनीर होना ही होना चाहिए। दही आपकी मर्जी, आप लेना चाहो दही भाई वैसे भी गर्मियों में बहुत बढ़िया होती है, गर्मी आ जाएगी आप। साथ में जो भी आपकी सब्जी बन रही है, ऐसा मत सोचो कि आपको सिर्फ दाल या राजमा यही खानी है या आपको चने वाली सब्जी खानी है, छोले खाने हैं। उससे आपको जो प्रोटीन मिलेगा ना भाई वो ठीक ठाक रहेगा, पर वो आपकी इतनी हेल्प नहीं करेगा मसल बिल्डिंग में। और जो लोग बहुत टाइम से ये चीज़ फॉलो कर रहे हैं बॉडी बिल्डिंग मसल बिल्डिंग, उनको पता है कि दाल राजमा से बॉडी नहीं बनने वाली, आपको प्रोटीन के हाई क्वालिटी सोर्स लेने पड़ेंगे। और vegetarian diet is all about आप प्रोटीन कहाँ से पूरा करते हो। तो ये है मेरी मील नंबर थर्ड। अब बारी है मील नंबर फोर की। तो मील नंबर फोर में आपको खाना है एक केक जो कि पिंक कलर का होना चाहिए, उस पर थोड़ी सी ऊपर जेली और साथ में चोको चिप्स थोड़े से। ये नहीं। तो मील नंबर चार में मैं ले रहा हूँ, यहाँ पर आप देख रहे हो तीन उबले हुए आलू है। तो वर्कआउट से एक घंटा पहले मैं ले रहा हूँ तीन उबले हुए आलू। शकरकंदी का सीजन खत्म हो गया, नहीं तो मैं शकरकंदी लेता था, कभी आलू लेता था, अब मैं डेली आलू खाता हूँ। ये मील है चौथी मील जो कि मेरी प्री वर्कआउट मील है, जो कि मैं वर्कआउट करने से एक घंटा पहले खाता हूँ। जो भी आपका वर्कआउट टाइम हो उससे आप एक घंटा पहले ये मील ले सकते हो। One of the best meal है। हमें प्री वर्कआउट मील में कोई ज़्यादा खास प्रोटीन की ज़रूरत नहीं होती, क्योंकि हमें चाहिए एनर्जी। आप वर्कआउट जब करो आपकी बॉडी में एनर्जी होनी चाहिए ताकि आप ज़्यादा हैवी लिफ्ट कर सको, ज़्यादा देर तक वर्कआउट कर सको। आलू बेस्ट है। और उसके साथ मैं अभी पंद्रह मिनट जब रह जाएंगे वर्कआउट के तो मैं लूँगा ब्लैक कॉफ़ी। ये एनिवर्सरी का गिफ्ट मिला है घर वालों की तरफ से, जिस पे हमारी फ़ोटो छपी हुई है। तो ब्लैक कॉफ़ी से होता क्या, आपको इंस्टेंट बूस्ट मिलता है। आप एकदम, जैसे मेरे को भी सोफे पे बैठे बैठे नींद सी आ रही है, आलस सा आ रहा था, तो ब्लैक कॉफ़ी पीते ही आँख खुल जाएगी। आप एक चम्मच दो चम्मच तक कॉफ़ी डाल सकते हो। और हम नरेला आ गया है, जिम में होते तो मैं बीन्स वाली कॉफ़ी पीता, वो दो शॉट बहुत बढ़िया होते हैं। अगर आपका फिर भी काम ना चले तो आप प्री वर्कआउट सप्लीमेंट ले सकते हो, वो आपको बहुत हेल्प करेगा आपका वर्कआउट आगे तक पुश करने में। फिलहाल के लिए मैं अपने आलू खा लेता हूँ, कुछ नहीं करना। अगर आप नमक मिर्च डालना चाहो खा सकते हो, नमक मिर्च डाल के दही के साथ खाना चाहो वो भी खा सकते हो। मैं नॉर्मल खाता हूँ क्योंकि मुझे रॉ, मतलब ऐसे जो बोलते हैं ना, जिस खाने से लोगों को ऐसे होता है यार बॉयल खाना कैसे खा सकता है कोई, वही खाना मेरे को पसंद है। हो हाँ सिंपल।
निकाल दो।
तो अब बारी है पांचवी मील की, जो कि मेरी आफ्टर वर्कआउट मील होने वाली है। तो वर्कआउट के बाद मैं लेता हूँ डेढ़ स्कूप प्रोटीन, ताकि मेरे को एक हाई क्वालिटी प्रोटीन डायरेक्ट मेरी बॉडी में मिल जाए और मेरी मसल रिकवरी जल्दी हो पाए। अब लोगों को कंफ्यूजन रहती है क्या हम प्रोटीन दूध में पिए, पानी में पिए। अरे भाइयों किसी में पी लो यार, प्रोटीन अंदर जाना चाहिए। मसल बिल्डिंग वालों को है ना इतना सोचने की जरूरत नहीं है, दूध में पीना हो दूध में पियो, पानी में पीना पानी में पियो। तो आफ्टर वर्कआउट आपको प्रोटीन लेना जरूरी है।
क्योंकि आप वेजिटेरियन हो, फिर से पनीर खाना तो खा सकते हो, मर्जी आपकी है, बट दाल, चना, सोया चंक्स ये आपकी कोई भी हेल्प नहीं करेंगे किसी भी तरीके से आफ्टर वर्कआउट आपकी मसल बिल्ड करने में, आपकी रिकवरी करने में या आपको प्रोटीन की सप्लाई देने में। दैट्स वाई प्रोटीन इस दुनिया का सबसे ज़्यादा बिकने वाला सप्लीमेंट है, क्योंकि ये सबसे ज़्यादा यूज़ किया जाता है ब्रेकफास्ट में, लंच में, आफ्टर वर्कआउट तो सभी यूज़ करते हैं, रात को भी आप कर सकते हो, वो मैं बताऊंगा आगे वीडियो में कैसे। और अब होने वाली है छठी और लास्ट मील आज के पूरे दिन की, जो है चावल बना दिए सोनिया ने मेरे लिए, दाल है यहाँ पर, दाल मखनी जो कि बहुत बढ़िया बनी है, और साथ में ये पनीर की भुज्जी, वो मैं प्लेट समझ के उठाने वाला था वो पैन को, साथ में पनीर की भुज्जी। तो भाइयों देखो यहाँ पर दो तीन ऑप्शन आते हैं, जैसे मैंने लंच में है ना रोटी खा ली थी, तो इस टाइम चावल बना लिए, तो आप लंच में चावल खा सकते हो, रात को रोटी खा सकते हो, आप दोनों टाइम रोटी भी खा सकते हो, दोनों टाइम चावल भी खा सकते हो। और अगर आपका मन नहीं है पनीर वगैरह खाने का, तो आप क्या करो कि एक स्कूप प्रोटीन दूध में मिला के एक केले के साथ पी के आराम से सो जाओ, वो भी बहुत बढ़िया ऑप्शन है, आपको मज़ा आ जाएगा, क्योंकि केले में कार्बोहाइड्रेट है, दूध में आपको हेल्दी क्वालिटी ऑफ प्रोटीन भी मिलेगा, क्योंकि सारे डेयरी प्रोडक्ट बहुत बढ़िया है एज अ प्रोटीन, और आपको प्रोटीन एक स्कूप तो मिलेगा ही मिलेगा, तो आपके लिए एक बहुत बढ़िया एक प्रोटीन स्मूदी हो जाएगी। अगर आपका खा खा के मन भर जाता है, वो आप रात को चेंज कर सकते हो, क्योंकि वो सबसे बढ़िया ऑप्शन है। बट बाकी के पूरे दिन आपको यही मील फॉलो करनी है अगर आपको बढ़िया मसल बिल्ड करनी है, बढ़िया साइज़ गेन करना है। ये थी लास्ट की मील, और जो कि बन के रेडी हो चुकी है। ये देखो भाइयों, बाइसेप्स भी बन के रेडी हो चुका है, बहुत तगड़ा। तो ये थी भाइयों प्योर वेजिटेरियन लोगों के लिए full day of eating. I hope मैंने आप लोगों को सब कुछ अच्छे तरीके से समझा दिया होगा। तो वीडियो को भाइयों सबसे पहले लाइक कर दो, अब सब कुछ समझ में आ गया है। वेजिटेरियन भाइयों की भी बॉडी बनवा दिया मैंने, जो कि बन जाएगी, मानता हूँ अभी आपने वीडियो देखी है, दो तीन महीने बन जाएगी। तो लाइक कर दो वीडियो को, जिसने अभी तक अपने भाई का चैनल सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर देना। देखना चेस्ट माइक रखा हुआ चेस्ट पे, क्या बात है। तो सब्सक्राइब कर देना, लाल कलर का आपको बटन दिखेगा, साइन जाओ और तोड़ दो, सब्सक्राइब कर देना। सब्सक्राइब बटन के साथ में आपको घंटा दिखेगा, उसे भी दबा देना, ताकि जब भी आपका भाई वीडियो अपलोड करे सबसे पहले आपको पता चले कि भाई की वीडियो आ गई। इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लेना, डिस्क्रिप्शन में लिंक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। पीस गेम्स।